हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। तो अगर आपका कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है, बाहर नहीं जा सकते हैं, लॉकडाउन है, तो आप लोग इस तरह की कुरकुरी और रसीली jalebi घर पर ही बना सकते हैं। घर की ही बस तीन से चार चीज़ों से हम लोग इतनी टेस्टी सी एकदम रसीली रस भरी jalebi घर पर ही बना सकते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है और बाहर से कोई भी चीज़ लाकर आपको इसमें मिलानी नहीं है। घर की ही सारी चीज़ों से, बस तीन से चार चीज़ों से हम लोग ये टेस्टी वाली jalebi घर पर ही बनाएंगे। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है, उसमें डाल दिया है मैंने आधा कप maida और आधा कप मैदे में हम लोग डाल देंगे बस एक छोटी चम्मच के करीब ये बारीक वाली सूजी या रवा। एकदम फाइन सूजी आपको यूज़ करनी है। और जिस कप से हमने maida मेजर किया था उसी कप से एक चौथाई कप हमने लिया है यहाँ पर दही। दही बहुत ज़्यादा ना ही खट्टा होना चाहिए ना ही मीठा होना चाहिए। और बस इसमें दो से तीन ड्रॉप्स मैंने ऑरेंज फूड कलर भी डाल दिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर दीजिए और पसंद है और कलर नहीं है आपके पास तो आप चुटकी भर हल्दी भी इसमें डाल सकते हैं, उससे भी इसे बहुत ही अच्छा कलर मिलता है। चलिए अब मैंने ये जो दही का कप था उसी में पानी ले लिया है, नॉर्मल वाटर, और उसे हम लोग इसमें थोड़ा-थोड़ा डालकर इसका एक स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे। एकदम से ही आपको इसमें पानी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालना है, नहीं तो ये जो बैटर है बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है। इसे परफेक्ट jalebi की कंसिस्टेंसी में लाने के लिए पानी हमें थोड़ा-थोड़ा ही इसमें ऐड करना है। तो पूरा आधा कप पानी मैंने इसमें मिलाकर इस तरह से स्मूथ कंसिस्टेंसी वाला थोड़ा सा रनी वाला बैटर तैयार कर लिया है। अब बस पाँच से सात मिनट के लिए हम लोग इसे इसी तरह से ढक लेंगे और तब तक हम लोग इसकी चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो jalebi की चाशनी जो होती है गाइस, ना ही एक तार वाली होती है ना ही बहुत ज़्यादा पतली होती है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी के हिसाब से एक कटोरी चीनी इसमें डाल दी है और उसमें डाल दिया है तीन चौथाई कटोरी पानी। जितनी आप चीनी ले रहे हो उससे उसी कटोरी से या उसी कप से तीन चौथाई कप या कटोरी आपको पानी उसमें डालना है। इसमें थोड़ी सी पतली वाली चाशनी बनती है, जैसे गुलाब जामुन वगैरह के लिए हम लोग बनाते हैं ना, सेम उसी तरह से। और ये जो चीनी हमने इसमें मिलाई है चाशनी में, इसकी बाद में बिल्कुल भी चीनी के दाने या क्रिस्टलाइजेशन ना हो, इसीलिए मैंने हाफ टी स्पून के करीब इसमें नींबू का रस भी मिला दिया है। इससे इसमें चीनी के दाने नहीं बनेंगे या हमारी चाशनी बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होगी। देखिए हाथ के ऊपर लेने से इस तरह से थोड़ी सी, जैसे हम लोग हाथ के ऊपर तेल लगाने के बाद फील होता है ना, बस उतना ही चिपचिपा या चिकनापन हाथ के ऊपर फील होना चाहिए। हमारी चाशनी तैयार है। पाँच से सात मिनट तक ही मैंने इसे पकाया है और थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर भी इसमें मिला लिया है। jalebi फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ी सी चौड़ी वाली कढ़ाई ले ली है, उसमें हमने तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल की जगह पर आप चाहे तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए पाँच से सात मिनट के बाद हमारा बैटर है वो भी यहाँ पर तैयार हो चुका है।
और इसमें हम लोग लास्ट में डाल देंगे बस एक चुटकी के करीब ये खाने का सोडा या बेकिंग सोडा। ये बिल्कुल भी ज़्यादा क्वांटिटी में आपको नहीं डालना है, बस एक चुटकी ही डालना है, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड करेंगे तो हमारी jalebi जो है गाइस तेल में डालते ही बिखर जाएगी या अच्छे से अपना शेप नहीं पकड़ पाएगी। चलिए बेकिंग सोडा है उसे मैंने अच्छी तरह से इस बैटर में मिक्स कर दिया है और बैटर की कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, एक बार देख लीजिए। अगर इससे गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी मिलाकर आप इसे पतला कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा पतला भी इसे नहीं करना है। और इस बैटर को मैंने पाइपिंग बैग में भर दिया है। आप चाहे तो किसी भी तरह का सूती कपड़ा या जो प्लास्टिक की थैली आती है उसमें भी यह बैटर भर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पाइपिंग बैग में भर दिया है। चलिए तेल हल्का सा यहाँ पर गर्म होना चाहिए शुरुआत में और बस jalebi डालना इस तरह से मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। शेप के ऊपर बिल्कुल भी ना जाइए क्योंकि हलवाई लोगों को रोज़ की प्रैक्टिस होती है, हम लोग कभी कभार ही जलेबियाँ वगैरह बनाते हैं तो शेप कैसा भी हो लेकिन jalebi टेस्टी बहुत ज़्यादा बनती है। शेप चाहे कैसा भी हो खाने में सिर्फ वो टेस्टी होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार jalebi इस तरह से इसमें डाल दी है। और हाँ, jalebi डालते ही गाइस वो तुरंत ऊपर आनी चाहिए, नहीं तो वो एकदम फ्लैट बन जाती है, चपटी बनती है। तो आपको तेल हल्का सा शुरुआत में गर्म रखना है। और एक साइड से दो से तीन मिनट के बाद मैंने इसे टर्न कर लिया है। पूरे चार से पाँच मिनट तक हमने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर इस तरह से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है। चलिए अब हमारी जो चाशनी है गाइस, इस पतीले में से मैंने इस डब्बे में डाल दी है, क्योंकि थोड़ा सा इसे भी चौड़ा वाला बर्तन चाहिए। हमने थोड़ी सी ही चाशनी बनाई है ना, इसीलिए ये जलेबियाँ इसमें अच्छी तरह से डूबनी चाहिए। तो गर्मा गर्म jalebi हमें डाल देनी है गर्मा गर्म चाशनी में। चाशनी बिल्कुल भी आपकी यहाँ पर ठंडी नहीं होनी चाहिए। दोनों चीज़ें अगर अच्छी तरह से गर्म रहेगी ना, तभी अच्छी तरह से ये चाशनी को सोक कर पाएगी। चलिए फिर से दो मिनट के बाद हम लोग इसे इस तरह से टर्न कर लेंगे ताकि दोनों साइड से अच्छी तरह से चाशनी इसमें सोख हो जाए। तो चार से पाँच मिनट के बाद मैंने हमारी जो जलेबियाँ हैं उसे बाहर निकाल लिया है। अच्छी तरह से रस इसमें भर गया है, चाशनी इसमें अंदर तक चली गई है, आप लोग देख सकते हैं। देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाली डिलीशियस हलवाई जैसी jalebi यहाँ पर तैयार है। चलिए अब मैं दूसरी भी जलेबियाँ आपको सेम उसी तरह से तैयार करके दिखाती हूँ। ये जो पाइपिंग बैग है या जो भी सूती कपड़ा वगैरह आप लोग यूज़ कर रहे हैं उसका छेद बहुत ज़्यादा बड़ा आपको नहीं रखना है। छोटा सा छेद कीजिए, नहीं तो बड़ा छेद हो जाएगा तो बैटर ज़्यादा गिरेगा और आपकी जलेबियाँ मोटी बनेंगी या वो अच्छी तरीके से बाद में शुगर सिरप भी सोक नहीं कर पाएंगी। देखिए ये कितनी परफेक्ट बनी है। तो जैसे कि मैंने कहा, हमें इसकी रोज़ की प्रैक्टिस नहीं होती है तो शेप कैसा भी हो लेकिन खाने में ये jalebi बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है गाइस। एक बार इस लॉकडाउन में अगर आपको कुछ मीठा खाने का मन ज़रूर कर रहा है तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, बहुत बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और बस 10 से 15 मिनट में आपकी ये मीठी सी जलेबियाँ बनकर तैयार भी हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा झंझट भी नहीं है और बस तीन से चार चीज़ों से जो हमेशा हमारे घर में अवेलेबल होती है उन्हीं चीज़ों से हमने इसे बनाया है। चलिए दूसरी बैच भी मैंने इसी तरह से उस चाशनी में डाल दी है। आप चाहे तो चाशनी थोड़ी सी ज़्यादा बना सकते हैं, लेकिन बाद में वो चाशनी बच जाती है ना, इसीलिए मैंने थोड़ी सी ही चाशनी आज बनाई है। तो इन जलेबियों को भी निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो आज की ये jalebi की रेसिपी instant jalebi भी आप लोग इसे कह सकते हैं गाइस। लॉकडाउन वाली instant jalebi की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और ये रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी है, हमेशा की तरह पसंद आई है, हेल्पफुल लगी है, तो प्लीज़ इसे लाइक कमेंट शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए गाइज़ मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.